दोस्तो बॉलिवोड की दमदार होट एंड ग्लैमरा सदाकारा मलाइका अरोडा का शनिवार को एक भेहंकर कार एक्सिजेंट हो गया है जी हाँ आई ये जानते हैं पूरा मामला दरस्तर शनिवार को मुंबई के पास पनवेल में उनकी कार का एक्सिजेंट हो गया था जिसके चलते अभिनेत्री को मुंबई के अपोलो होस्पिटल में भर्ती कराया गया है मलाइका अरोडा को कुछ चोटे भी आई है रिपोर्ट्स के मुताबिक मलाइका के कार ड्राइवर ने गाड़ी पर से अपना नियंटरन खो दिया था और उनकी कार अन्ये दो कारों से जाबढ़ी और अभिनेत्री मरते मरते बची दोस्तो बताया जा रहा है कि अदाकारा के आग के पास कुछ चोटे आई हैं और उन्हें कुछ टाके भी लगे हैं लेकिन ओवरोल वह छीक हैं आपको बता दे कि वह अपनी रेंज रोवर में थी और उनकी कार बाकी दो कारों के बीच में आ गई थी बताया जा रहा है कि वह किसी इवेंट को अटेंट करने के लिए घर से निकली थी बट उनकी जान जाते जाते बची दोस्तो अगर बात करें उनकी पर्सनल लाइफ की तो वह अपने बॉइफरेंड अरजुन कपूर के साथ चर्चाओं में बनी रहती हैं और अगर बात मलाइका की फिटनेस की करें तो 48 की उम्र में भी उन्होंने 30 की उम्र की एक्टरेस को भी धूल जटा दी है वेल गाइस हम मलाइका अरोडा के जल्द स्वेस्ट होने की काम ना करते हैं वेल दोस्तों आपको हमारी अपडेट कैसी लगी हमें कॉमेंट में बताएगा और ऐसी ही मोर अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा